हेलो एवरीवन, मैं हूँ बीना और tangjykitchen में आपका स्वागत है। आज हम लौकी का हलवा बनाएंगे जो कि काफ़ी सिंपल रेसिपी है। हलवे को हम कुकर में बनाएंगे जो कि बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। कुकर में हलवा बनाने की वजह से इसे ज़्यादा हिलाना भी नहीं पड़ता। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सकें। तो चलिए हम हलवा बनाना शुरू करते हैं। lauki ka halwa बनाने के लिए 500 ग्राम लौकी, 200 ग्राम MAWA, आधा कप शक्कर, 4 इलायची, इलायची का मैंने पाउडर बना के लिया हुआ है, 8 से 10 काजू, काजू को मैंने काट के लिया हुआ है, 5 से 6 बादाम, बादाम को भी मैंने कूट के लिया हुआ है और 2 बड़ा चम्मच घी। तो चलिए हम हलवा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लौकी को छीलने के लिए लौकी का उपला और जो पिछला हिस्सा है दोनों को काट लेंगे और अब हम लौकी को छील के तैयार करेंगे। लौकी को मैंने छील के तैयार किया है। अब लौकी को हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करेंगे। 3 या 4 इसके हम टुकड़े बना के तैयार करेंगे। अब लौकी को खींचने के लिए मैंने यहाँ पे ग्रेटर का इस्तेमाल किया है और ग्रेटर से हम लौकी को खींचेंगे। लौकी को हम इस प्रकार से पकड़ के फिर इसे खींचेंगे। देखिए लौकी को मैंने बीज आने तक खींचा है। अब हम इसे पलटकर फिर खींचेंगे। लौकी का जो बीज वाला हिस्सा है इसे हम फेंक देंगे क्योंकि हलवे में बीज का टेस्ट है वो अच्छा नहीं लगता। लौकी को ग्रेट करके तैयार कर दिया है। अब लौकी को हम कुकर में पकाएंगे। तो ग्रेट की हुई लौकी को हम कुकर में डाल देंगे और कुकर को हम बंद करेंगे। अब गैस को मैंने ऑन किया है और एक विसल आने तक हम लौकी को पकाएंगे। एक विसल आने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे। एक विसल आ गई है, गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे और कुकर को ठंडा होने के बाद हम इसे खोलेंगे। कुकर का प्रेशर है वो अपने आप निकल गया है, तो कुकर को अब हम खोलेंगे। लौकी है वो अच्छी तरह से पक गई है, तो लौकी को हम निकाल लेंगे। सबसे पहले अब हम पैन को गैस के ऊपर चढ़ाएंगे और लो फ्लेम पे गैस ऑन करेंगे। और अब सबसे पहले हम MAWA को हल्का सा भून लेंगे। मावे को हम 2 से 3 मिनट लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। MAWA भून के तैयार है। मावे में से घी है वो अलग हो गया है, तो अब गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे और मावे को हम बीच बीच में कंटिन्यूस हिलाएंगे ताकि ये चिपके ना। अब हम गैस बंद करके मावे को अलग प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम वापस उसी पैन को गैस के ऊपर रखेंगे और गैस ऑन करेंगे। मैंने पैन में 2 चम्मच घी डाला है। घी हम ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब हमने बॉईल की हुई लौकी को हम डालेंगे और लौकी को अच्छी तरह से हिला देंगे।
लौकी में से पानी है वो जलने तक हम लौकी को भूनेंगे। लौकी में से पानी है वो सारा जल गया है। हमने यहाँ पे 2 से 3 मिनट तक की लौकी को अच्छी तरह से भूना है। अब इसमें हम शक्कर डालेंगे और अच्छी तरह से हिलाएंगे। शक्कर है वो पिघल गई है तो शक्कर का थोड़ा सा पानी बना हुआ है, तो शक्कर का पानी जल जाए तब तक हम लौकी को पकाएंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। हलवे में से अभी घी बाहर निकल आया है तो गैस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो करेंगे और सिका हुआ जो MAWA हमने तैयार किया था तो हम मावे को डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हिलाएंगे, हिला के मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हम ग्रीन फूड कलर डालेंगे ताकि ये अच्छा दिखे। अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, बादाम और आधे काजू हम अंदर डालेंगे और आधे काजू को हम गार्निशिंग के लिए बचा के रखेंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से हिला देंगे। गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे और हलवे को सर्विंग बाउल में निकालेंगे।
हलवा बनके तैयार है। मैंने इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। बहुत ही डिलीशियस बना है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में फीडबैक दीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। हलवा बनके तैयार है, बहुत ही टेस्टी बना है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोबारा हम फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.